जय श्री राम, जय Shri Ganesha. Welcome back to my channel. आज मैं हूँ श्रीमूर्ति आर्ट्स पे। तो ये है Ghatkesar के पास। तो यहाँ पे ये लोग Mumbai Style Ganesh बनाते हैं। तो जब मैंने ओनर से बात की, इन्होंने कहा कि ये फर्स्ट है जिन्होंने Mumbai Style Ganesh Hyderabad में लेके आए हैं। तो अभी आप मेरे बाजू देख सकते हो, इनके गणेश बहुत बड़े बड़े गणेश है, 32 फीट तक गणेश बनाते हैं। ये हैदराबाद के बाहर भी गणेश बेचते हैं। तो अभी आप देखिए यहाँ सांप है, ये कवर इसलिए किया हुआ है क्योंकि ऑलरेडी बुकड है और बारिश का सीजन है, तो जब आगमन होगा तभी कवर निकाला जाएगा, तो तब तक इसे पूरा कवर करके प्रोटेक्ट करके लगाया हुआ है। तो अभी आप देखिए यहाँ पे दो बड़े बड़े शेषनाग दिए हुए हैं गणेश जी के पीछे, तो अभी जिसके ऊपर ये बैठे भी हुए हैं गणेश जी। तो अभी इसके अंदर मेन देखने वाली बात यह है, जैसे कि उन्होंने कहा Mumbai Style Ganesh, Mumbai Style Ganesh में आर्ट वर्क जो होता है बहुत ही यूनिक होता है। तो अभी आप इनके हाथ में रिंग देखिए, ये मोर मोर रिंग है, ठीक उसी के बाद जो और एक रिंग है जिसके ऊपर stone work किया हुआ है ब्लू कलर का। और वही jewellery देखिए गणेश जी के, इनके सोन पे देखिए किस तरह है गणेश jewellery, बहुत ही यूनिक डिज़ाइन है, बहुत ही बारीकी का काम है। इन्होंने बताया कि इन्होंने इसके लिए स्पेशल आर्टिस्ट हायर किया है, जिसकी वजह से इन्होंने इतना, या यहाँ पे भी देखिए इस हाथ में भी, मतलब ये कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं क्वालिटी में और काम में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। तो आप देख सकते हो ये बहुत बड़ा गणेश का मूर्ति है और इसके पीछे आर्च जो है वो सन के डिज़ाइन में है। और मुकुट देखिए कितना बड़ा स्टोन दिया है मुकुट में, और बाजू में you know हीरे के स्टाइल में छोटे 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 स्टोन्स लगाए हुए हैं। कान में बालियां, तो ये यहाँ से आपको कान के बालियां दिखेंगे, बहुत ही बहुत ही डिफरेंट डिज़ाइन के हैं। और धोती, धोती का डिज़ाइन, वस्त्र का डिज़ाइन, सब सब डिज़ाइनर है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे देखिए ये ओरिजिनल है और पेंट किया हुआ नहीं है, धोती भी ओरिजिनल है। इसका इसका देखिए यहाँ पे आप नज़दीक से देख सकते हो, ये देखिए ये डिज़ाइनर धोती। तो ये सब इन चीज़ों पे ये काम करते हैं, इसलिए इनके गणेश बहुत यूनिक। और जैसे कि मैंने कहा मेरे सारे जो भी गणेश मैं आपको दिखाता हूँ, आपके सामने लेके आता हूँ, वो पूरे यूनिक है, सेम रिपीटेड नहीं है। तो यहाँ पे देखिए ये गणेश जी पीछे तीन नाग है, शेषनाग, तीन शेषनाग है। और त्रिशूल कितना बड़ा है, बहुत बड़ा त्रिशूल दिया है इन्होंने गणेश जी के हाथ में। तो पूरे इसमें देखने के लिए आपको jewellery का जो वर्क है वो बहुत देखने लायक है। पूरा jewellery देखिए, हर jewellery पेंट नहीं है, हर चीज़ stone work है। तो यहाँ पे रिंग्स भी वैसे ही है, डिफरेंट डिज़ाइन के रिंग्स है यहाँ पे, यहाँ पे मोर का रिंग है बट डिफरेंट है। तो ये बहुत देखने लायक है। जब हम गणेश देखने जाते हैं यही सब चीज़ें तो देखते हैं कि इसमें डिफरेंट क्या है। तो इनके गणेशों में stone work और डिज़ाइन Mumbai Style Ganesh है, इसलिए ये इनका रूप थोड़ा डिफरेंट है। यहाँ पे आइए मैं आपको एक बताता हूँ। तो यहाँ पे ये छोटा है तो इस पर stone work नहीं है because ये शिवजी के रूप में है, तो ये सिंपल है, ध्यान रखते हैं ये। तो यहाँ पे देखिए त्रिमूर्ति, ब्रह्मा विष्णु महेश, तो इस पे भी देखिए इन्होंने हर स्टोन पे काम किया है, त्रिशूल है हाथ में। तो ये सब देखिए यहाँ पे ये डिफरेंट वस्त्र दिए, ये धोती, सब almost you know Mumbai style में है। तो इनके सारे गणेश ऐसे ही बड़े बड़े हैं। और यहाँ पे एक आपको अलग दिखाता हूँ, इतना बड़ा त्रिशूल दिया इन्होंने आर्च में, यहाँ पीछे के साइड।
आप गणेश के पीछे के ऊपर देख सकते हो कितना बड़ा त्रिशूल है और शिव जी का रूप है, इसलिए इस पे stone work नहीं है, सिंपल वस्त्र है। हाथ में नाक को पकड़ा हुआ है गणेश जी ने। तो देखिए नंदी के ऊपर आप देख सकते हो हाथ में पकड़ा हुआ है, गले में है, और यहाँ पे नंदी बहुत बड़ा दिया है इन्होंने, तो त्रिशूल भी बहुत बड़ा है। तो इसी तरह ये सारे हैं। यहाँ पे शेर पे बैठे हुए गणेश जी। ये देखिए बुल के ऊपर, यहाँ पे आके देखिए, यहाँ से देखिए, ये थोड़ा डिफरेंट डिजाइन है नंदी पे बोल सकते हो आप, ब्लैक कलर के। तो यहाँ पे इनके हाथ में कुछ डिफरेंट ये है, गदा है इनके हाथ में, उसको पे उसके ऊपर भी stone work किया हुआ है। आप जूम करके देख सकते हो, गदा है हाथ में, उसके ऊपर भी stone work किया हुआ है उन्होंने। तो ये ऑलरेडी बुकड है, सारे गणेश इनके बुकड है। तो ये एक शेड है, यहाँ पे पूरा काम हो चुका है गणेश जी के इस पे, और बाजू वाला शेड है जिसमें छोटा मोटा काम चल रहा है, और एक शेड है जिसमें मेन वर्क चल रहा है, यहाँ पे गणेश जी के पेंटिंग बोलो या फिर उसके ऊपर पीओपी का काम वो चल रहा है। मैं आपको सारे शेड्स के अंदर लेके जाता हूँ, पर इस शेड में सब काम हो चुका है, इसका सिर्फ डिलीवरी का काम, आगमन का काम बाकी है। तो हम डेफिनेटली आएंगे, आगमन का भी वीडियो लेंगे। तो आप आइए, हम चलते हैं अगले शेड में। आपको और एक इसमें गणेश जी का दिखाता हूँ, बालाजी के रूप में है, पर इसके, इसका डिज़ाइन बहुत अलग है। यहाँ पे कवर करना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि जगह बहुत कम है। इसका stone work देखिए आप, यहाँ ये jewellery देखिए गोल्ड के कलर में है, कलर बालाजी का कलर दिया है इन्होंने, ब्लू, लाइट ब्लू। आप इसका stone work देखिए, इसका पूरा अलग है, सोन पे कोई सोन पे पेंट किया है, पर बाकी का जो jewellery है वो पूरा stone work है। यहाँ से देखिए इसके, इसके ईयर्स थोड़े डिफरेंटली डिजाइंड है, बाकी के, बाकी के गणेश जी के थोड़े अलग है। इनका सिटिंग पोजीशन भी बहुत अलग है, आप यहाँ से आके देख सकते हो। सिटिंग पोजीशन देखिए, बहुत ही डिफरेंट सिटिंग पोजीशन है गणेश जी का। तो चलिए हम दूसरे शेड में चलते हैं।